हेलो दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल जागृति कंप्यूटर्स में। तो मैं हूं आप लोगों का ट्यूटर्स। तो आज की क्लासेस में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं एक्सेल के अंदर एक बहुत ही जबरदस्त प्रोजेक्ट बनाना। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर, मैंने यहां पर आपके लिए एक छोटा सा डैशबोर्ड बनाया है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया है। इस प्रोजेक्ट में मैं आपको दिखाता हूं मैंने क्या काम किया है। बस आप लोग देखिए, अगर इस प्रोजेक्ट को सीख जाते हैं तो आप लोग अपने ऑफिस में जाकर के एक बहुत अच्छा सा सुंदर सा डैशबोर्ड बना सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूं इस पे मैंने क्या काम किया है। देखिए, मैं यहां पे सबसे पहले एक वैल्यू चेंज करता हूं। यहां पे मैंने एक वैल्यू लिख दी 18,600। तो आप देखेंगे मैंने जो ये अभी 18,600 वैल्यू लिखी है, यहां पे ये वैल्यू एंटर करने पर एक डैशबोर्ड में हमें दिखाई दे रही है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि हमारा जो ये डैशबोर्ड दिखाई दे रहा है यहां पे, यानी बार जो दिखाई दे रहा है, बार के सामने हमें इसकी वैल्यू भी दिखाई दे रही है। यानी हमारी जो सबसे बड़ी बिगेस्ट सेल होगी वो भी हमें यहां पे दिखाई देगी। मैं आप लोगों को एक बार और करके दिखा देता हूं। अगर कोई हमारा सेल्समैन यहां पे सेल करता है 20,000, यहां पे 23,000 रुपए की, और यहां एंटर करने पर हमें उसकी वैल्यू दिख जाए तो ये हम कैसे करेंगे? यानी हमारे सबसे बड़ी वैल्यू, सबसे बड़ी बिगेस्ट सेल हमें दिख जाए तो ये आप कैसे करोगे, ये मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं बस छोटी सी ट्रिक के साथ। तो मैं आपको ले चलता हूं अपने दूसरी शीट पर। यहां पर मैंने ये एक छोटा सा सिंपल सा डेटा तैयार कर लिया है आप लोगों के लिए। आप देख रहे होंगे मैंने यहां पे एक नाम लिख दिया है और यहां पर मैंने एक इस मंथ की सेल्स दिखा दी है। अब मुझे यहां पे एक बार चार्ट बनाना है। तो दोस्तों इसे बनाना बहुत आसान है। सबसे पहले आप यहां पे इक्वल लगा दें और इक्वल लगाने के बाद आप यहां से इस सेल एड्रेस को सेलेक्ट कर लें। ठीक है, अब आप यहां पे एंटर बटन प्रेस करें तो देखेंगे यहां पे जो है हमारी वैल्यू आ जाएगी। अब आप इस वैल्यू को यहां से सेलेक्ट करके ड्रैग कर दीजिए इस तरीके से, देखेंगे आप लोगों के सामने ये पूरी वैल्यू आ जाएगी। अब आप एक काम करें, आप सीधा होम मेन्यू में जाकर के और यहां से Conditional Formatting ऑप्शंस पे चले जाएं और Conditional Formatting ऑप्शन के अंदर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा डाटा बार। डाटा बार में आपको जाना है और यहां से लेना है आपको मोर रूल्स। अब आप जैसे ही मोर रूल्स पर जाते हैं, देखिए आपके सामने ये बहुत सारे ऑप्शंस देगा। आपको क्या करना है, आपको क्लिक करना है शो बार ओनली ऑप्शन पर, और शो बार ओनली करने के बाद आप यहां से कलर भी चूज कर सकते हैं। दोस्तों आपको जो भी कलर चाहिए आप वो कलर का यहां से डैशबोर्ड बना सकते हैं, अलग-अलग कलर आप यहां से चूज कर सकते हैं। और दूसरे यहां पे देखेंगे एक ऑप्शन होगा आपका बार डायरेक्शन, तो आपको बार डायरेक्शन में लेना है लेफ्ट टू राइट। आप जैसे ही लेफ्ट टू राइट लेके आप यहां से ओके करेंगे, देखेंगे आपका जो बार है वो बन जाएगा इस तरीके से। तो इतना तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। अब मैं यहां पे दिखाता हूं कि मैंने यहां पे वैल्यू कैसे ली थी, यानी सबसे बड़ी सेल आप देख रहे हैं यहां पे जो मेरी सबसे बड़ी सेल है, यानी हमारी जो सबसे बड़ी सेल है वो 8,907 रुपए है।
तो मैं चाहता हूं कि यहां पे जो हमारी सबसे बड़ी सेल हो वो इसके सामने लग जाए अपने आप। तो उसके लिए मैंने यहां पे एक छोटा सा फॉर्मूला यूज किया है, वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। सबसे पहले आप यहां पे इक्वल लगाएं और यहां लिख दें इफ, और इफ लगाने के बाद आप यहां पे एक मैक्स का फॉर्मूला लगा दें, और मैक्स का फॉर्मूला लगाने के बाद आप इस पूरी रेंज को सेलेक्ट कर लें। अब आप देख सकते हैं मैंने यहां पे पूरी रेंज सेलेक्ट कर ली है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इस पूरी रेंज को एक बार फ्रीज कर देना है F4 की मदद से, यानी आपको इसे फ्रीज करना आना चाहिए। अगर आप लोगों को नहीं आता तो आप मेरी पिछली वीडियो में जाकर के देख सकते हैं, मैंने सिखा रखा है वहां पे कि फ्रीजिंग कैसे करते हैं। अब आप इसे ब्रैकेट क्लोज कर दें और यहां पे कोमा लगाएं। सॉरी, यहां पे कोमा नहीं लगाना है, आपने क्या करना है, आपको इस सेल को इक्वल लगा करके इसके बराबर देखना है। और अब आप यहां पे क्या करेंगे, कोमा लगाएं और कोमा लगाने के बाद यहां पे आप इसे बताएं कि अगर ये वैल्यू हमारी सबसे बड़ी आती है तो हमें यही सेल दोबारा चाहिए। अब आप यहां पे कोमा लगाएं और यहां पे दो डबल इन्वर्टेड कोमा रख दीजिए, यानी ब्लैंक छोड़ दीजिए और यहां पे एंटर कर दीजिए। अब आप देखेंगे यहां पे इसने इसे ब्लैंक छोड़ दिया। अब आप यहां से इसे पकड़ के नीचे ड्रैग कर दें, आप देखेंगे आपकी सबसे बड़ी बिगेस्ट वैल्यू यहां पे आ जाएगी। अब आप एक एंट्री करके देख लीजिए, जैसे कि मैं यहां पे एक एंट्री करता हूं पंद्रह हजार छह सौ रुपए की, और मैं जैसे ही एंट्री करता हूं देखेंगे हमारी जो सबसे बड़ी बिगेस्ट सेल है वो हमें दिख जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गई होगी तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप जाएं हमारे चैनल पे, वहां पे मैंने बहुत सारे प्रोजेक्ट बना रखे हैं, डैशबोर्ड बना रखे हैं और वहां पे मैंने कुछ ट्रिक्स बता रखी हैं और डेली मैं शॉर्ट वीडियो डालता रहता हूं। तो आप लोग वहां जाकर के एक्सेल को बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल पे अच्छा कर सकते हैं अपना। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो।